नमस्कार आप देख रहे हैं नेशन भारत और मैं हूँ रिया अक्खियों से गोली मारे लड़का कमाल जी हम बात कर रहे हैं वालीवुड फिल्म पती पत्नी और वो जो की बड़े पड़ते प्रिलीज हो चुकी हैं जाहिर है इस फिल्म को लेका दर्सकन काफी दिनों से इंत सजार हुआ खत तो चलिए दर्सकों से बात करते और उनसे पूछते की मुवी उन्हें कैसी लगे कार्थी कार्यान का कैसा लगा उससे ज़रा उसका दोस्ते करेक्टर अचा किसका किया लाम का रिदी की क्या तो नहां प्राइब तबस्या और एक और उसका फ्रेंड था ना कि आउट आफ फाइब में से आप कितना डेट दोगे आउट फाइब में से 4.5 कि के बताइए वहुत अची मुवी थी अपर रेटिंग कितना दोगी आउट फाइब में पोर रेटिंग देंगे राल किसका सबसे अच्छा लगा वो एक शेस क्या नाम ता उसी का लगा तब अच्छा लगा तो इसा कार्तिकारियन से एक्सेक्टेट था वह थी मुवी में भी इंटर्टेइनिंग आउट आउट आफ फाइब में से कितना डेट हो गया आप कैसे लगी मुवी आपको पती-पत्नी और वो बहुत अच्छा था पामेडी था एंड लड़की के पस सबसे अच्छा सौंग कॉन सा लगा दिलबडा दिलबडा अच्छा अब रेटिंग कितना दोगी आट आफ फाइब में से फोर सी बहुत अच्छी पूवी है बहुत अच्छी मुवी है राल किसका सबसे अच्छा लगा आपको सबसे अच्छा भूमी का अब रेटिंग कितना दोगी आउट आफ फाइप में से 4.5 चलेगा सबसे अच्छा रॉल किसका लगा दोनों का रॉल अच्छा लगा किसका देखे हैं उतना आपको इंट्रेस्ट नहीं है लेकिन जो हीरो है कर्थी कार्थी कार्यं का रवगा अच्छा लगा अच्छा ट्रांग का लगा आपको वही अभी आप बीच में जो है अक्षी इंसे गॉली अट है और आट फाइफ में से कितना रेटिंग दोगे आप तो अच्छी है आज की लाइब की शो कर रही है कि यह मुवी में क्या होता है कि कोई लड़का चीट करता है तो उसके लिए इदर आधा तुम भी आप कि लड़का चीट करता है अपनी बीवी को तो उसको सबक कहें सिखाया आता है तो आपको सब्सक्राइब कौन सा लगा उस मुवी में धीमी धीमी बढ़िया है और ओट आप में से कितना डेट दोगे आप पूर थैंक्यू बहुत बढ़ियां लगा यह यह यंग जनरेशन का फिल्म था बहुत अच्छा लगा और इसी तरह सा फिल्म आता आगे आते रहें सब्सक्राइब कि अच्छा सॉंग कि सॉंग ज्यादा नहीं था लेकिन रोमंटिक मुवी था अच्छा लगा यंग यंग लोग के लिए है अब रेट कितना दोगा फाइब में से 4.5 आप फा अच्छी थी तरह अच्छा एक्टिंग किसका लगा आपको सबसे अच्छा एक्टिंग लगा त्रीवेधी जी था त्रीवेधी जी था ना आप तेंटावल के लाव तकार्टिकारिया था लेटिस्ट खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल नीशन भारत को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को दबाए ताकि कोई खबर छूट न पाए